Hello everyone, welcome back to my channel once again. I hope everyone is doing really well. तो बढ़ते हैं आज के प्रॉब्लम की ओर, जिसका नाम है नंबर ऑफ wonderful substrings, है ना। LeetCode 1915। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि a wonderful string is a string where at most one letter appears on odd number of times. मतलब कि हमारा wonderful string कुछ इस तरीके से है कि ज़्यादा से ज़्यादा एक letter odd number of times होना चाहिए, है ना। उसके बाद फॉर एग्जांपल ये तो हम देख लेंगे, given a string word that consist of the first ten lower case English letter A to A through J. मतलब हमारे पास देखो क्वेश्चन में क्या रखा है कि ए से लेके जे तक के ही लेटर्स होंगे हमारे पास, ठीक है। Return the number of wonderful non empty substrings in word. If the sum substring appears multiple times word then count each occurrence separately, okay. A substring is a contiguous sequence of characters in a string. चलो ठीक है, तो पहले तो हम ये समझते हैं कि एटमोस्ट में क्या अंतर है ना, क्योंकि लोग अक्सर इसमें गलतियां करते हैं कि एटमोस्ट और एटलीस्ट दोनों में अंतर होता है। तो एटमोस्ट वन लेटर है ना, इसका मतलब ज़्यादा से ज़्यादा ए वन या तो ज़ीरो होना चाहिए या फिर वन होना चाहिए, वन से एक्सीड नहीं होनी चाहिए चीज़ें, है ना। जैसे कि एग्जांपल में मान के चलो हम देखते हैं ए ए बी बी ए, है ना। यहाँ पे ए कितने नंबर ऑफ टाइम्स है, थ्री है, है ना। बी कितने नंबर ऑफ टाइम्स है, दो है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि wonderful string हमारी कब होगी, जब एट एटमोस्ट एक letter odd number of times हो, है ना। तो क्या यहाँ पे ए हमें ऑड नंबर ऑफ टाइम्स दिख रहा है एटमोस्ट, है ना। बी तो नहीं है लेकिन ए ए है हमारे पास। सिमिलरली अब मान के चलो हम ए बी ए बी देखते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ए इक्वल्स टू टू है, बी इक्वल्स टू टू है, है ना। तो वो क्या कह रहा है, वो wonderful string कब होगी, जब मैक्सिमम ज़्यादा ज़्यादा वन हो या फिर ज़ीरो हो, है ना, दोनों चलेगी। तो हम यहाँ भी कंसिडर कर सकते हैं कि या, या तो कोई भी ना हो या फिर एक तो हो ही, तभी वो wonderful substring है। तो हम कह सकते हैं कि ये भी हमारा सही आंसर है कि यहाँ पे कोई भी नहीं है, इवन नंबर ऑफ पेयर्स है यहाँ पे, तो कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर वही मैं कह दूँ कि ए बी, क्या ये हमारा आंसर होगा? तो देख लेते हैं, ए हमारे पास वन है और बी भी वन है, तो ये नहीं होगा क्योंकि दो लेटर्स ऑड है हमारे, है ना। तो अगर दो लेटर्स यहाँ पे ऑड हो गए तो हम कह सकते हैं कि ये हमारा आंसर नहीं होगा। परफेक्ट। अब एक और चीज़ इस यहाँ पे हमें सीखना होगा, वो है ज़ॉर। इस हफ्ते मुझे जहाँ तक लगता है कि बिट पे ही क्वेश्चन चलती रहेंगी, तो देखते हैं, ये बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है। एक तो ज़ॉर है ना, कि किस तरीके से एक्सॉर चीज़ें काम करती है। तो बेसिक तो इसका वही होता है कि अगर सेम से हम ज़ॉर करते हैं तो वो ज़ीरो हो जाएगा, और अगर डिफरेंट होगा तो वो सेम ही आ जाएगा, है ना। तो अगर हम इसे ट्रूथ टेबल के थ्रू समझें तो ए बी और ए एक्सॉर बी, है ना।
तो मान के चलो यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो है, यहाँ पे वन ज़ीरो है, यहाँ पे ज़ीरो वन है, यहाँ पे वन वन है, है ना। तो अगर ज़ीरो ज़ीरो मतलब कि सेम है वो, तो क्या होगा यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा। सिमिलरली अगर वन ज़ीरो हो, अगर डिफरेंट हो तो उसके लिए वन, अगर ज़ीरो वन हो यहाँ भी डिफरेंट है तो वन, अगर वन वन हो यानी सिमिलर है तो वापस से ज़ीरो, है ना। तो ये हमारा इस ऑर्डर में एक्सॉर काम कर रहा होता है, ठीक है, यहाँ तक। और एक कंसेप्ट और हमें देखनी है। जैसे मान के चलो मैं कहूँ कि ए एक्सॉर बी है ना, अगर इसको मैंने किसी सी में स्टोर कर लिया, परफेक्ट, उसके बाद इसी सी को मैंने वापस से ए से एक्सॉर कर लिया, तो क्या होगा आंसर इसका? तो इस सी को तो हम वापस से लिख सकते हैं ए एक्सॉर बी, है ना, और इसका एक्सॉर ऑफ ए। अब एक्सॉर को तुम इधर से वो मल्टीप्लाई की तरह समझ लो, है ना, तुम वन इंटू टू करो या टू इंटू वन हो, बात तो वही आने वाला है, है ना। तो क्या हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, ए एक्सॉर ए, हाँ सॉरी इंटू नहीं, एक्सॉर ऑफ बी, है ना। तो अब ये वाला पार्ट क्या होगा, हमने अभी क्या देखा था, अगर सिमिलर हो तो क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, है ना। तो हम कह सकते हैं ज़ीरो एक्सॉर बी। अब ये दोनों डिफरेंट हैं तो इसका आंसर हो जाएगा हमारे पास बी, ठीक है। आई होप ये वाला पार्ट पार्ट क्लियर होगा यहाँ पे। तो बेसिकली हमें इसी कंसेप्ट का यूज़ करना होगा, है ना। अब जैसे हम यहाँ पे इसको सी में स्टोर करके रखें, है ना। अब मान के चलो मैं इसी कंसेप्ट को A XOR B XOR C XOR D और मान के चलो एक्सॉर ऑफ ई, है ना, इसको हम मास्क में सेव करके रखें, ठीक है। हम बिट मास्किंग का भी यूज़ कर रहे होंगे यहाँ पे, ठीक है, तो वो आगे देखेंगे, इसलिए ये चीज़ें मैं पहले बता दे रहा हूँ, है ना, किस तरीके से चीज़ें काम कर रही होंगी। तो अगर हम ऐसा करते हैं, ठीक है, अब ये हम मास्क में स्टोर कर लिए, और अगर मैं कहूँ कि हम मास्क एक्सॉर सी कर देंगे, ठीक है, तो क्या हो लगता है, क्या आंसर बचेगा हमारे पास? सिर्फ सी वाला एलिमिनेट हो जाएगा, है ना, सी एक्सॉर सी ज़ीरो हो जाएगा। जैसे कि हमने देखा कि हमने यहाँ पे इसको सी में स्टोर किया था और उसको हमने ए से एक्सॉर किया, तो ए वाला पार्ट ख़त्म हो गया, बच गया बी, है ना। सिमिलरली इनको हमने सेव कर लिया एक मास्क के अंदर और उसको हमने सी से एक्सॉर कर दिया, तो बचा हुआ क्या रह गया, सी एक्सॉर सी ज़ीरो हो जाएगा, और बाकी जो बच गए ए बी डी और ई, ये हमारा आंसर हो में बच जाएगा, है ना। अब इसका जो भी आंसर होगा वो अलग अपना रख लेगा वहाँ स्टोर होकर के। तो आई होप अभी तक की ये चीज़ें क्लियर होगी, है ना, ये बेसिक चीज़ें थी। अब हमें हमारे क्वेश्चन पे देखना है कि हमारा एम क्या है यहाँ पे, है ना। हमारा एम क्या था, to get one letter with odd repetition, है ना। मेन हमें यही देखना था कि कोई एक ऐसा लेटर मिल जाए जो कि ऑड रिपीटेड ऑड रिपीटेशन हो, है ना। क्वेश्चन में भी वही लिखा है, at most one letter appears on odd number of times, ठीक है। एक तो या तो ये होगा या फिर इवन होगा, दो ही कंसिडर है, या तो ज़ीरो होगा या फिर वन होगा। तो अगर ऑड में भी एक लेटर की क्राइटेरिया है ना, एक ही होनी चाहिए वहाँ पे। तो हम क्या करेंगे ना, इनिशियली हम एक मास्क लेंगे, ठीक है, और हम मास्क को ज़ीरो करके रखेंगे फ़िलहाल के लिए, है ना।
और हम क्या करेंगे ना एक्सॉर करेंगे हर एक वैल्यू के साथ। तो जैसे मान के चलो हमारे पास एक एरे दे रखी है स्ट्रिंग की, तो कुछ ऐसी सी है A B B A C C और बी, है ना। तो ये हमारे पास एरे है। इनिशियली हमने मास्क को ज़ीरो कर रखा है और हम क्या करेंगे ना, एक्सॉर करेंगे किसके साथ, हर एक वैल्यू के साथ, और स्टोर करेंगे अपने मास्क के अंदर ही, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे मैंने बोला था हम यहाँ एक और कंसेप्ट का यूज़ करेंगे जो कि है बिट मास्किंग। अब ये क्यों करेंगे हम, है ना, तो वाई बिट मास्किंग, तो बेसिकली ये हमें हेल्प करेगा ये चेक करने में कि वो ऑड है या इवन है, है ना। इस चीज़ में वो हेल्प करेगा हमें चेक करने में। कैसे करेगा तो हम अभी देखेंगे। अभी देखो हमारे पास कंस्ट्रेंट अगर तुम देखो, और क्वेश्चन में वैसे कह रखा है, लेकिन अगर हम कंस्ट्रेंट देखें तो यहाँ पे क्या कह रहा है, word consist of lower case English letters from A to J, ठीक है। मतलब कि हमारे पास सिर्फ ए टू जे तक के ही लेटर्स होंगे, है ना। वैसे लोअर केस होगा, मैं इसी तरह कैपिटल में लिख दे रहा हूँ। अब ए टू जे कितने होते हैं, दस होते हैं, है ना। तो हम ये कह सकते हैं कि for representing, for representing each of the letters we can use ten bits, है ना, कि हर एक लेटर को रिप्रेजेंट के लिए हम मैक्सिमम दस बिट्स का ही यूज़ कर रहे होंगे। अब जैसे अगर सिंपल में देखो, एक में हमारा ए को हम कैसे लिख सकते हैं, ज़ीरो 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 वन मान के चलो, है ना। अगर बी को मुझे लिखना हुआ तो zero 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 one zero, है ना। लेकिन अगर हम दस बिट के, ये तो मैं शॉर्ट में बता दिया है ना, ताकि हमें पूरा ना लिखना पड़ेगा कि बाकी नंबर तो ज़ीरो ज़ीरो होंगे, लेकिन जो एक्चुअल ए होगा ना वो कुछ इस तरह से होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, है ना। तो सिर्फ ये वाला वन होगा, ये ए है हमारा, है ना, और बाकी सारे इधर ज़ीरो बन के बैठे होंगे, ठीक है। तो कुछ ऐसा सा हो रहा होगा। आई होप इस पार्ट तक अभी तक चीज़ें क्लियर हो रही होंगी, है ना, ठीक है। अब हम देखते हैं कि मास्क का इस्तेमाल हम किस तरीके से यहाँ पे कर रहे होंगे, है ना। तो देखो हम सेम एरे ले लेंगे यहाँ पे, एक अलग ही पेज ले लेता हूँ मैं। तो ए हो गया, फिर B B A C C और बी, है ना। अब हमारे पास अगर हम ध्यान दें तो तीन ही लेटर्स है ना, ए बी और सी है। तो ए को मान के चलो हम ज़ीरो ज़ीरो वन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बी हो गया हमारे पास ज़ीरो वन ज़ीरो और सी हो गया हमारे पास वन ज़ीरो ज़ीरो, है ना। इस तरीके से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं चीज़ों को। और फिलहाल के लिए जो हमारा मास्क होगा, है ना, वो क्या होगा, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। अब इनिशियली कुछ भी नहीं होगा तो मास्क को हम साइड में रख सकते हैं ना, फिलहाल के लिए कुछ भी नहीं है हमारे पास तो हम ज़ीरो कर देंगे। अब क्या करेंगे, हम मास्क को एक्सॉर करते हैं किसके साथ, ए के साथ, है ना। पहला कैरेक्टर ए है हमारे पास, तो करते हैं। तो हमारे पास ज़ीरो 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 था मास्क के लिए, वह अब ए के लिए क्या था हमारे पास, ज़ीरो ज़ीरो वन, तो ज़ीरो ज़ीरो वन।
क्या आंसर आ रहा है हमारे पास? तो वन से ज़ीरो के लिए वन हो जाएगा, ये फिर ज़ीरो ही रह जाएगा, ये ज़ीरो ही रहेगा, है ना। तो हम कह सकते हैं ए के लिए हमारे पास आंसर है वन। परफेक्ट, यहाँ तक चीज़ें ठीक है। अब ये हमारा नया मास्क बन चुका है, ठीक है। अब इसके साथ हम एक्सॉर करेंगे। अगला करेक्टर क्या है? बी। तो बी के लिए हम एक्सॉर करेंगे यहाँ पे, तो बी हमारे पास क्या है? ज़ीरो वन ज़ीरो, है ना। अगेन वन ज़ीरो के लिए अगर डिफरेंट है एक्सॉर के लिए तो वन ही रह जाएगा, ज़ीरो वन भी डिफरेंट है, ये भी वन हो जाएगा, और अगेन ये ज़ीरो रहेगा, है ना। तो अब ये हमारे पास कितना होता है? अब हमारा नया मास्क ये हो गया है ज़ीरो वन वन, और बी के लिए हमारा आंसर कितना आ गया यहाँ पे? ये थ्री हो गया है ना, डेसिमल फॉर्मेट में ज़ीरो वन वन हमारा थ्री हो जाएगा। सिमिलरली अब हम नेक्स्ट कैरेक्टर पे मूव करेंगे। अगला अगेन बी है, है ना। तो बी के लिए हम कर सकते हैं वापस से ज़ीरो वन ज़ीरो, है ना। तो ये क्या होगा? अगेन ये डिफरेंट है वन ज़ीरो, तो ये वन हो गया, ये भी ज़ीरो, ये ज़ीरो हो गया, है ना। अब ज़ीरो ज़ीरो वन क्या दिख रहा है हमें? तो अगर हम ध्यान दें तो इसका आंसर ये वाला पार्ट में वन हो गया, है ना। अब अभी तक अगर हम कंसिडर करें, अभी, अभी तक जो हमने किया है, अगर हम देखें यहाँ पे, तो इस वाले हिस्से में क्या हो रहा है, है ना, ज़ीरो वन वन में। तो अगर हम देखें जो अभी हमने हमारे पास नीचे क्या हुआ कि जो हमारे पास नीचे ए आया है, है ना, तो वो कैसे हुआ? ए एक्सॉर बी और बी, है ना। तो ये वाला पार्ट तो ज़ीरो हो गया, है ना। उसके बाद ही हमें ए मिल रहा है यहाँ पे, है ना। तभी जा कर के हमें देखो वापस से ज़ीरो ज़ीरो वन मतलब ए की वैल्यू मिल रही है। तो ज़ॉर में यही हो रहा है कि अगर similar number of same number of elements आए तो वो ज़ीरो हो गया, है ना। तो ये ज़ीरो ज़ीरो वन हो गया। अब तुम अगले पे आओ, है ना। अगला कैरेक्टर क्या है? ए है। तो अगेन हम इसको मार्क्स करते हैं ए के साथ, क्या हो जाएगा? अब ज़ीरो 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 हो जाएगा वापस से, है ना। और ये हमारी मास्क हो गई, तो इसको हम कह सकते हैं ए एक्स और ए, यहाँ पे यही चीज़ हो गई। अब नेक्स्ट कैरेक्टर क्या था हमारा, इसको भी हम यहाँ पे लिखते जाएंगे। इस वाले के लिए हमारे पास ज़ीरो आ चुका है। अब अगला हमारे पास सी है, है ना। सी के लिए क्या था हमारे पास? वन ज़ीरो ज़ीरो यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे आते हैं वापस, इसको वन ज़ीरो ज़ीरो करते हैं, इनको एक्सॉर करके देखते हैं तो क्या हो जाएगा, ये ज़ीरो ही रहेगा, ये ज़ीरो, यहाँ डिफरेंट है, ये वन हो जाएगा, है ना। अब ये हमारा नया मास्क हो गया, इसका आंसर कितना हो गया? वन ज़ीरो ज़ीरो। तो डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास फोर, है ना, वन ज़ीरो ज़ीरो का। अब अगले नेक्स्ट में अगेन सी है, तो जब सी दोबारा आएगा तो अगेन ये ज़ीरो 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 हो जाएगा, है ना। अब ये हमारा नया मास्क है, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं ये ज़ीरो है, ठीक है। तो ये जो ऊपर में मैं वैल्यूज़ लिख रहा हूँ ना, इसका यूज़ होगा बेसिकली, तो मैं ये रैंडमाइज वे में नहीं लिख रहा हूँ, इसका हम देखेंगे कहाँ यूज़ हो रहा है, ठीक है। अब उसी तरह लास्ट करेक्टर क्या है? बी है। बी के लिए हमारे पास वैल्यू कितनी है? ज़ीरो वन ज़ीरो। तो अगेन हम यहाँ पे लिख सकते हैं ज़ीरो वन ज़ीरो, और इसकी मास्क में क्या होगा, ये ज़ीरो हो जाएगा, ये वन रहेगा और ये अगेन ज़ीरो, है ना। तो कुछ ऐसा सा हो रहा होगा।
अब इस, ये जो मैंने अभी इतना सारा कैलकुलेशन किया है, तो क्या यहाँ पे हमें एक चीज़ नज़र आ रही है कि अगर जब हम मास्क निकाल रहे थे, है ना, तो मान के चलो हमारे पास वन था और एक्सॉर यहाँ पे कुछ कुछ हो रहा था और यहाँ पे इक्वल्स टू हमें वन ही मिल रहा है। अगर हम यही चीज़ देखें जो मैंने यहाँ पे देखा था कि ए के बाद क्या हुआ, बी आया, फिर वापस से बी आया, तो बीच में कुछ कुछ हो रहा था, लेकिन घूम फिर के आंसर हमें वापस से ए ही मिल गया, है ना। तो हम क्या ये कह सकते हैं कि ये वाला हिस्सा जो भी है, यहाँ पे जो भी वैल्यू या एलिमेंट्स प्रेजेंट थे वो पेयर्स में थे, तभी तो उसकी कोई अहमियत नहीं रही ना, वो ज़ीरो हो गए सारे। हम यहाँ पे वन से एक्सॉर कर रहे थे, अगर कुछ और वैल्यू आई होती यहाँ पे तो समझ में आता, लेकिन यहाँ पे वन ही वापस आ रहा है। तो वन कब आ रहा होता है, जब यहाँ पे इस, इस वाले पार्ट का ये जो हिस्सा है हमारा, इसकी कोई वैल्यू नहीं है ना, यहाँ पे ज़ीरो होगा। तो ये ज़ीरो कब पॉसिबल है, हमने एक्सॉर में देखा था सबसे पहले ज़ीरो कब पॉसिबल होगा, जब हमारे पास इवन नंबर ऑफ पेयर्स होंगे, है ना, जब इस तरह से होगा even number of pairs, right. और इस ये हमने कल भी एक बार देखा था ना, कल वाला जो क्वेश्चन था उसमें भी सेम था कि हमने देखा था इवन और ऑड नंबर ऑफ पेयर्स में क्या अंतर आ रहा था, राइट। तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि वन एक्सॉर, मान के चलो इस बीच में कुछ भी आ जाए, A B C, then again B, फिर अगेन यहाँ पे मान के चलो ए, अगेन यहाँ पे सी, है ना, तो ऐसा सा कुछ भी रहे यहाँ पे तो ये वन ही होगा। क्यों? क्योंकि ए, ए क्या होगा, इससे अब इसे से कैंसिल हो जाएगा, बी अपना इसे से कैंसिल हो, बी से कैंसिल हो जाएगा, सी हमारा इससे कैंसिल, सारे इवन नंबर ऑफ पेयर्स हैं ना, सबके पास दो दो अपने एलिमेंट्स हैं, तो ये खत्म हो गया, फिर ज़ीरो हो जाएगा। और वन एक्सॉर ज़ीरो हमने देखा ही था, ये हमें वन ला करके दे देगा आंसर के अंदर, है ना। आई होप अब क्लियर हो रहा होगा थोड़ा क्या हो रहा है एक्चुअली में। तो मेरा क्या कहने का मतलब है कि if at any point in the value of mask we see the repetition of any value, है ना, अगर हमें कोई भी रेपिटेशन ऑफ किसी भी वैल्यू का हमें मिलता है किसी भी पार्ट में, ठीक है, इसका मतलब आफ्टर दैट मतलब जो भी वैल्यू आती है, जैसे हमें यहाँ पे दिख रहा है इस वाले हिस्से में कि यहाँ पे भी वन है और यहाँ पे भी वन है, है ना, कि अगर हमें रेपिटेशन ऑफ वैल्यू दिख रही है तो इसका मतलब कि हमने जो पार्ट चूज़ किया है वहाँ पे इवन नंबर ऑफ लेटर्स मौजूद हैं, है ना, और हमें दिख भी रहा है कि अगर हम इस वाले पार्ट में कंसिडर करें तो हमें बी दो बार आते हुए नज़र आ रही है, है ना, तो वो even number of letters contain कर रही है। अब ये सिनेरियो हो गया हमारा कब, अगर सेम वैल्यू हो तो और इवन पेयर मौजूद होंगे। अब ये तो हम इवन के लिए नोटिस कर लिए, अब हमें ऑड के लिए कंसिडर करना है ना, तो मैंने दोनों के लिए इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि बाद में फिर मैं इसको कोड में सीधा यूज़ करूँगा। तो ये जो हमने देखा ये इवन के लिए था, ठीक है। अब हम ऑड के लिए चलते हैं। और इवन में भी कब, जब हमें एटमोस्ट वन निकालना है तो वन कैसे आएगा, तो हमने देख लिया कि कब, जब बीच वाले जो चीज़ें होंगी वो पेयर्स में मौजूद होंगे, ठीक है। तो अब हम ऑड के लिए देखते हैं, राइट। अब ऑड के लिए हम अगेन इसको कंसिडर कर लेते हैं, हमारी जो एरे थी तो मान के चलो, और हमें substrings का ध्यान रखना है ना, substring को भी कंसीडर करते हुए चलेंगे। तो सी, सी और बी हमारे पास ऐसा था, ठीक है। अब हमारे पास वैल्यूज़ कितनी थी इनके, इनके लिए वन थ्री थी, वन और ज़ीरो थी, और सी के लिए फोर थी, है ना। तो यहाँ के लिए फोर था। अब अगर यहाँ पे हम देखें, ठीक है, <clears throat> तो अगर हम ज़ॉर करें सारे के लिए, किसके लिए, ए से लेकर के जे तक का, जो हमें इनने दे रखा है, क्योंकि इतने ही नंबर ऑफ कैरेक्टर होंगे, है ना। तो अगर हम इस तरीके से एट से लेकर जे तक हम चीज़ों को परफॉर्म करते हैं तो क्या होगा, कोई भी कैरेक्टर हो, ठीक है, तो ऑड टाइम्स हमें पता चल जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर हम ए से लेके जे तक करेंगे तो क्या होता जाएगा, वो सेम वाले जो एलिमेंट होंगे वो तो कैंसिल आउट होते जाएंगे, है ना, लेकिन जो बच जाएगा वो खुद से ही बच करके ज़ीरो हो जाएगा। तो चलो इसको हम देखेंगे, ठीक है। तो if we do XOR till A to J, है ना, तो मैं वही कह रहा था कि वो खुद से ही ज़ॉर होके ज़ीरो बन जाएगा और फिर हमारे पास वो बचेगा जो इवन लेंथ वाले हैं। मतलब कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मान के चलो कि मैं इस सी वाले को कंसिडर करता हूँ, ठीक है, कि मुझे इस सी के बारे में जानना है कि स्टार्टिंग से लेके यहाँ तक का क्या हाल है, राइट। अभी मेरे पास जो पहले की थी हमें यहाँ तक का पता है, है ना। अब मुझे इस सी का निकालना है, तो सी को सी की कितनी वैल्यू थी हमारे पास, ज़ीरो थी। अब स्टार्टिंग हमें कहाँ से हो रही है, ए से हो रही है, है ना। तो ए है हमारे पास ज़ीरो ज़ीरो वन। अगर हम इनकी ज़ॉर करके देखें तो क्या हो जाएगा, ज़ीरो वन डिफरेंट है तो वन हो जाएगा, ज़ीरो ज़ीरो सेम है तो सेम वो हो गया, वन ज़ीरो डिफरेंट है तो वन। अब हमारे पास आंसर आ रहा है फाइव। अब हम चेक करेंगे क्या जो इसके प्रीवियसली अभी तक जो एलिमेंट्स आए थे, है ना, इस वाले हिस्से में क्या फाइव आया है क्या किसी के भी पास, तो हमें दिख रहा होगा कि फाइव अब तक नहीं आया है कहीं पे भी, है ना। हमारे पास वन आया हुआ है, थ्री आया हुआ है, लेकिन फाइव नहीं आया हुआ है। परफेक्ट, आई होप यहाँ तक चीज़ें क्लियर है। अब हम बढ़ते हैं अगले कैरेक्टर के लिए। तो ये हमने चेक किया था ए वाले पार्ट के लिए, है ना, तो ये हमारा ए था। अब हम बी के लिए चेक करते हैं। अगेन हमारे पास सी की वैल्यू है वन ज़ीरो ज़ीरो, बी हमारे पास कितना था ज़ीरो वन ज़ीरो। इनकी ज़ॉर करके देखते हैं। अगेन सेम के लिए हमारे पास ज़ीरो हो जाएगा, ये डिफरेंट है, ये भी वन, और ये भी डिफरेंट है, ये भी वन, वन वन ज़ीरो। ये कितनी हो गई डेसिमल में वैल्यू, सिक्स है, है ना। क्या अभी तक सिक्स आया है क्या हमारे पास किसी भी पार्ट में? नहीं आया है, है ना, ठीक है। तो अब हम सी के लिए करके देखते हैं। तो वन ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो, तो ए से लेकर जे तक हम ट्राई कर रहे हैं सभी को, है ना, वही चीज़ मैं दिखा रहा हूँ। अब यहाँ पे जब सी के साथ हम करेंगे तो ये देखो ज़ीरो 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 हो चुका है, तो अब हमारे पास ज़ीरो आ चुका है।
ठीक है? इसका क्या मतलब होगा कि जो हमारे पास एरे दे रखी हुई है A B B A C C B है ना? ऐसा सही है? तो इसकी वैल्यू थी हमारे पास वन थ्री वन ज़ीरो है ना? तो जो हमारे पास अब हमें दिख रहा है कि ज़ीरो आई है, ठीक है? तो ज़ीरो कब आया था? सबसे पहले आया था। कहाँ पे? इस वाले हिस्से में, जब कुछ भी नहीं था। ज़ीरो, क्योंकि मास्क में हमने क्या कंसिडर किया था? ज़ीरो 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 कंसिडर करके रखा था। तो इस ज़ीरो से लेकर के तो इस पॉइंट से लेकर के हमारा जो यहाँ तक का पॉइंट है है ना? कि मतलब इस पॉइंट से, इस पर्टिकुलर पॉइंट से लेकर के सी तक अगर हम ये substring कंसिडर करें तो हम ये कह सकते हैं कि सबके लाइक सबके इसमें एक सिंगल लेटर है है ना? कि और एक ऊपर से ऑड रिपीटेशन के साथ, है ना? अगर हम देखें यहाँ पे कि ए के लिए हमारे पास ए मौजूद है है ना? बी के लिए हमारे पास बी भी मौजूद है, लेकिन एक सी मौजूद है जिसका सिर्फ एक ऑड एक ही रेपिटेशन है, वो भी ऑड का, है ना? क्या क्लियर हो रही है चीज़? हमें पता, इससे यही चीज़ हमें पता चलेगी कि कोई भी जो हमारे पर्टिकुलर पॉइंट था, है ना, प्रीवियसली जैसे ज़ीरो आया था, तो हम ये चेक करेंगे कि ज़ीरो सबसे पहले कहाँ पे आया था, तो यहाँ पे आया था। तो हम कह सकते हैं जो ये जो हिस्सा है, ये पर्टिकुलर substring का हिस्सा है ना, तो इसमें हम ये कह सकते हैं कि सबके लिए एक सिंगल करेक्टर मौजूद है, लेकिन एक एक बंदा ऐसा है जो ऑड रिपीटेड रिपीटेशन वाला है, है ना। तो हम ये कह सकते हैं कि इसमें एक सिंगल लेटर है ऑड रिपीटेशन का। परफेक्ट, ठीक है। तो एक बार और, एक और एग्जांपल और लेके देखते हैं, थोड़ा और क्लियर होगा। जैसे मान के चलो ये सेम ही लेते हैं, बस जगह अलग ले लेंगे, ए सी सी बी। हमें वैल्यू सबकी पता है, वन थ्री वन ज़ीरो है ना, फोर ज़ीरो टू, ऐसा सा था, है ना। अगेन हम ए से लेके जे तक चेक करेंगे, है ना, ठीक है। अब ये मैं ऑड के लिए चेक कर रहा हूँ, है ना, इसीलिए हम ए टू जे जा रहे हैं। इवन होता तो हमें ए से लेके जे तक चेक करने की कोई ज़रूरत नहीं है, है ना। तो ये सिर्फ हमें ऑड वाले चीज़ों को चेक करना है। इवन वाला तो हमने देख ही लिया था सबसे पहले, तो वो मास्क मतलब वो एक्सॉर करते करते हम ये वाली कंडीशन से निकाल ले रहे थे, है ना। लेकिन ये हम ऑड के लिए चेक कर रहे हैं। अगेन हम देखते हैं, ठीक है। अब मान के चलो कि हम इस वाले पे चेक करेंगे, है ना, इस वाले बी के लिए हम चेक करते हैं। तो हम क्या होगा, हमारा मास्क में हम क्या रख सकते हैं, बी के लिए क्या था हमारे पास, ज़ीरो वन ज़ीरो, है ना। तो अब हम ए के पास जाके देखते हैं ना, सबसे पहला कैरेक्टर ए है हमारे पास, तो ए को हम लेके देखते हैं ज़ीरो ज़ीरो वन। हमारे पास क्या आंसर आया, ज़ीरो वन वन, है ना। ज़ीरो वन वन का अगर डेसिमल फॉर्म में देखें तो थ्री आंसर होता है, है ना। तो क्या हम देख सकते हैं ऊपर में कहीं पे थ्री आया हुआ है क्या पहले, तो हमें दिखेगा कि यार इस पार्ट में मुझे थ्री दिख तो रही है, है ना। तो हम देख देख सकते हैं कि ये ऑलरेडी आ चुका है, इसका मतलब एक बार वो पहले आ चुका है, मतलब कि एक substring इस पर्टिकुलर पॉइंट से लेकर के, मतलब कि इस जगह से लेकर के यहाँ एंड तक, है ना, इस पर्टिकुलर पॉइंट से उस एंड तक ये एक ऐसा लेटर है जो कि ऑड टाइम रिपीट हुआ है है ना। अगर तुम ध्यान दो, मतलब बेसिकली ये वाला इंक्लूड नहीं होगा, हम यहाँ से इस पार्ट में ही कंसीडर कर रहे होंगे, है ना। ये ये तो मैंने यहाँ से चेक करना स्टार्ट किया, तो इसके बाद वाले से होगा बेसिकली, है ना। तो ये जो substring हमारी है, ये क्या निकल के आ रही है हमारे पास, तो ये निकल के आ रही है बी ए सी सी और बी। तो हम क्या देख सकते हैं कि ए कुछ एक ए ही, मतलब एज वो लेटर है जो कि ऑलरेडी एक एक बार, मतलब एक ही बार ही मौजूद है यहाँ पे, है ना, ऑड नंबर ऑफ टाइम्स मौजूद है, ठीक है। तो बस इसी कंसेप्ट का हम यूज़ कर रहे होंगे। तो मैंने ऑड के लिए दोनों एग्जांपल टेस्ट करा दिए, है ना। आई होप अब थोड़ा ऑड वाला कंसेप्ट क्लियर होगा। एक बार खुद से नहीं तो अगर नहीं आया तो इस बार कॉपी पेन से करना और थोड़ा दोबारा से वीडियो को रीवॉच करना, है ना। तो आई होप ये क्लियर हो जाएगा ये पार्ट, ठीक है। तो इसी चीज़ को हम दोबारा इसी कंसेप्ट का हम यूज़ कर रहे होंगे अब ऑड और इवन का, ठीक है। तो हम बेसिकली क्या करेंगे ना, तो जो भी हमारी सपोज एरे थी, है ना, ये वाला, इसको कॉपी कर लेना था, बार बार मुझे लिखना पड़ रहा। तो ये जो लेटर थी, इसके साथ हम क्या करेंगे ना, एक काउंट बना के चलेंगे। काउंट क्या रहेगा, वो कैरेक्टर्स का रहेगा, मतलब zero one two three six seven, ये वो काउंट्स का ध्यान रखेगा जो कि कितने नंबर ऑफ़ टाइम्स आया है ना। जैसे कि यहाँ पे ए जो है वन है, यहाँ पे बी तीन बार है, है ना। तो उसको ध्यान में रखेगा, जैसे ये ज़ीरो कितने बार आया है, ये वन कितने बार आया है। अब तुम यहाँ पे देखो स्टार्टिंग में ये भी ज़ीरो रहेगा, है ना, मास्क तो ज़ीरो रहेगा। तो जब हम यहाँ पे इस एरे को फिल कर रहे होंगे काउंट वाला, तो ये काउंट करके बैठेगा कि एंड तक जो हमारा काउंट आया है ना, यहाँ तक, तो कितने आए, तो ज़ीरो हमारे पास कितने हैं, एक है, दो है और तीन है। तो ये क्या करेगा, काउंट में यहाँ पे तीन रख देगा। सिमिलरली वन कितना है, एक है, दो है, तो ये यहाँ पे दो रख लेगा। तो इस तरीके से ये क्या करेगा, ये रख रहा होगा हमारे पास number of times that particular mask is repeated, है ना। इस चीज़ का ही वो ध्यान रख रहा होगा, ठीक है। तो एक बार हम बढ़ते हैं कोड की तरफ, उसके बाद हम इसको देखेंगे, है ना, थोड़ा कोड करते हैं अब। आई होप अभी तक जो कंसेप्ट मैंने बताया था ऑड का, इवन का, है ना, बिट मास्किंग वगैरह का स्टार्टिंग से, तो आई होप इस पार्ट तक तो क्लियर होगा। तो अब बढ़ते हैं हम थोड़े अपने कोड को देखते हैं। चलो, तो हमारा स्टार्ट होगा, सपोज एक हम काउंट एरे बना लेते हैं, int of count new int 1024 size का, है ना। अब बहुत लोगों का सवाल होगा कि यार ये 1024 मैंने कैसे, मुझे साइज़ कैसे पता चली। तो देखो मैक्सिमम वैल्यू ऑफ मास्क जो होगी वो 1023 होगी। कैसे? क्योंकि वहाँ पे सिर्फ 10 लोअर केस इंग्लिश लेटर इनने ऑलरेडी बोल रखा है कि इससे ज़्यादा एक्सीड नहीं करेगी, ए से लेके जे तक ही जाएगी, है ना। और ईच हर एक लेटर का जो पोजीशन होगा वो कितना, वो किस तरीके से रिप्रेजेंट होगा, तो 10 बीट से ही रिप्रेजेंट हो रहा होगा, है ना, 10 बीट से एक्सीड नहीं होगी। तो मैक्स हमारा 1024 मतलब 1023 तक ही जाएगा, ठीक है।
उसके बाद इंट ऑफ मास्क हम बना लेंगे, जो कि फ़िलहाल के लिए मास्क हमारा ज़ीरो रहेगा इनिशियली, और एक काउंट हमारा ज़ीरो वन रहेगा, है ना, क्योंकि मास्क हमारा इनिशियली ज़ीरो था, तो एक तो जो काउंट ज़ीरोथ वाला होगा, एक काउंट तो होगा ही उसके पास, ठीक है। अब लॉन्ग ऑफ रिजल्ट जो कि हमारा ज़ीरो रहेगा फ़िलहाल के लिए। उसके बाद for character C in word dot to char array, ठीक है। तो हमारा मास्क किस तरह से हम निकाल रहे होंगे, तो ये वाला होगा हमारा इवन कंडीशन। तो हम क्या करेंगे, सीधा जॉर करते हुए जाएंगे, one left shift C minus A. इसको मैं एक बार बताऊंगा किस तरीके से ये मास्किंग मैंने लिखी है, क्योंकि कल वाले में भी कुछ को डाउट आ गया था, है ना। तो रिजल्ट बड़ा थोड़ा लग रहा है, आंसर ही लिख लेते हैं, है ना। तो यहाँ पे हम आंसर कर लेते हैं, answer plus equals to count of mask, है ना। तो उतना ये इवन वाला कंडीशन के लिए काम हो जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, अगर वो इवन नहीं है, इसका मतलब ऑड होगा वो, तो एक बार हम ऑड वाले के लिए भी चेक करेंगे। तो ऑड के लिए मैं क्या कर रहा था, दस, दस तक जा रहा था, है ना, क्योंकि ए से लेके जे तक के ही एलिमेंट है यहाँ पे। तो जो हमारा आंसर होगा उसमें हम क्या ऐड कर रहे होंगे, काउंट ऑफ जो भी हमारा मास्क है XOR one less than I. तो ये जितना भी आई हमारा कहाँ से जा रहा है, वन से लेके टेन तक, है ना। तो वो ए से लेके जे तक हम एक्सॉर करते हुए जाएगा, जो कि हमने यहाँ पे अभी अभी देखा था, है ना, जो हम ये कर रहे थे, ये वही तो था कि ये जो हमारे वैल्यूज़ आ रहे हैं इसी को तो हम एक्सॉर करते हुए जा रहे थे, यही वैल्यू तो हम कंपेयर कर रहे थे ना। अगर हम देखें तो यहाँ पे, है ना, ए के लिए, बी के लिए, सी के लिए, तो ये कितनी बार होगी, दस बार होगी, है ना। तो वही चीज़ है यहाँ पे। तो ये यहाँ पे आंसर में सेव करके रख लेगा। और फाइनली हमारा जो काउंट ऑफ मास्क होगी वो प्लस प्लस हो जाएगी, है ना। और हम यहाँ से रिटर्न कर देंगे अपने आंसर को, रिटर्न आंसर। तो कोड हमारा चल रहा है सही सही, एक बार रन सबमिट करके देखते हैं। बढ़िया, और हमारा अप्रैल का बैच मिल गया हमें। आई होप आप लोग भी आज कलेक्ट कर लोगे। तो अब इसको हम थोड़ा देखते हैं, है ना, आ जाओ।
तो बेसिकली हम क्या कर रहे थे ना, हम स्टोर कर रहे हैं सारे वैल्यूज़ अप, किसमें, अपने मास्क में, है ना, सारे मास्क के वैल्यूज़ को स्टोर कर रहे हैं। कितने बार अपने, मतलब कितने बार वो आया है एक्चुअली, है ना, कितने बार वो आया है काउंट वेरिएबल में। तो काउंट वाला जो हमने बनाया उसी चीज़ के लिए हमने बनाया था, है ना, कि कितने बार वो नंबर ऑफ ऑकरेंसेस आई है उसे हम स्टोर कर रहे हैं। अब देखो यहाँ पे वो बिट मास्किंग वाला कंसेप्ट, मतलब ये जो लेफ्ट शिफ्ट वाली चीज़ है ये हो क्या रहा है एक्चुअली में। तो ये सपोज कोई भी कैरेक्टर है, कैरेक्टर माइनस ए, है ना, मैंने ये किया है इवन के लिए। अब ये कैरेक्टर सपोज स्टार्टिंग में ए है, है ना, तो वन ये कितना हो जाएगा ए माइनस ए, है ना। तो वन को लेफ्ट शिफ्ट करो कितने बार, ज़ीरो टाइम्स में। तो क्या हम इसको S zero zero one represent कर सकते हैं, है ना, वो ज़ीरो बार शिफ्ट हो रहा है वन, तो ऑफकोर्स वो हमारा ए हो गया, है ना। अगला कैरेक्टर मान के चलो कि सी एच हम बी ले लेते हैं, ठीक है। अब बी माइनस ए क्या होगा, तो ऑफकोर्स ये वन टाइम्स होगा, है ना। अब वन टाइम अगर शिफ्ट हुआ तो हम क्या इसको ज़ीरो वन ज़ीरो लिख सकते हैं। हमारा वन मतलब वन यहाँ पे था, एक बार शिफ्ट हो गया लेफ्ट में, तो ये हो गया हमारा बी। आई होप आप आइडिया लग रहा होगा एक्चुअली में हो क्या रहा है, है ना। तो वो हर एक कैरेक्टर के लिए वहाँ पे एक्सॉर कर रहा है, जो कि मैं ऑलरेडी यहाँ पे आप लोगों को बता चुका हूँ, है ना, कि ये वाला पार्ट अगर याद होगा तो ये वाला जो हमने करा था, देखो ए से पहले हमने एक्सॉर किया है ना, फिर जो भी नंबर ऑफ एलिमेंट्स आते जाएंगे तो वो उस तरीके से एक्सॉर करता हुआ जाएगा। उसके बाद ये हमारा इवन वाला केस था, तो उसके बाद हमने ऑड वाले चीज़ों को चेक करा, है ना, कि जैसे मान के चलो हमारे पास कुछ ऐसा सा था, ए बी ए, और सिमिलरली यहाँ पे हमारे पास काउंट एरे थी, जो कि फ़िलहाल मान के चलो ज़ीरो वन टू थ्री ये इंडेक्सेस है, है ना। तो हम यहाँ पे ये काउंट करेंगे कि जैसे सपोज़ हमारे पास ए कितने बार आया था, तो ए हमें दिखेगा वन टाइम्स आया था, है ना। तो फ़िलहाल के लिए ज़ीरो इनिशियली वन रहेगा, है ना, काउंट एरे में, बाकी ये सारे ज़ीरो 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 होकर के बैठे हुए रहेंगे। उसके बाद जब हमने देखा कि ए हमारे पास कितनी बार आ चुका है, वन बार आ चुका है, है ना, तो हम देखेंगे वन कितनी बार आया है, तो देखेंगे एक बार वन हमारे पास आ चुका है, तो ज़ीरो से हम यहाँ पे वन कर देंगे, है ना। तो उसी तरीके से हम बाकी चीज़ों को भी कैलकुलेट करते हुए जा रहे हैं, है ना। तो अगर हुआ तो अगर आप लोग एक बार इसको ड्राई रन करके देखना, है ना, और इस वाले पार्ट को अगर एक बार दोबारा से समझना, अगर नहीं आ रहा है इस वाले हिस्से पे, तो आप लोगों को क्लियर हो जाएगी चीज़ें किस तरीके से एक्चुअली में काम कर रही है, है ना। तो बस यार आज के वीडियो में इतना ही। और अगर स्टिल मैं डिस्क्रिप्शन में थोड़े डाल दूंगा, है ना, मतलब आपको एक एक्सप्लेनेशन वहाँ भी मिल जाएगी। तो अगर स्टिल यहाँ पे समझ में नहीं आया तो एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, हो सकता है जो डाउट्स हो वहाँ क्लियर हो जाए। तो बस यार फिर आज के वीडियो में इतना ही, बाकी फिर हम मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए keep learning, keep coding, keep exploring. See you guys in the next video, and do like, share and subscribe our channel. Okay, मिलते हैं यार अगली वीडियो में। Take care.